बात केदारनाथ भगवान का मंदिर, उसका विकास इस तरह से हो, आसपास में अब और कुछ ना बने, उन दोनों रास्तों को बिल्कुल खाली रखा जाए। वहाँ पर अगर कुछ बनाना भी है तो थोड़ी दूरी पर बनाए, वहाँ ना बनाए। जितना उस नदी ने खाली कर दिया पार्ट, उस सारे क्षेत्र में एक पार्क बने सुंदर, चारों तरफ उस पार्क के बीच में केवल भगवान केदारेश्वर हों और जिन्होंने अपनी जानें इसमें खोई हैं, कुछ लापता हैं आज तक, जब भी पता लग जाएगा, धीरे धीरे पता लगेगा मोबाइल की लोकेशन से, फ़ोन की लोकेशन से या उनके परिवार की लोकेशन से, उन सब के लिए मैं समझता हूँ वहाँ सुंदर पेड़ लगाए जाएँ, स्मृति वन बने और स्मृति वन में उन सब की याद में सब पेड़ लगाए जाएं। मैं तो ये चाहता हूँ। रही बात मंदिर की, सरकार, संत, ASI, archaeological survey of India, मैंने पहले भी कहा है और भारत के गृह मंत्री और मुख्यमंत्री ने भी कहा है, हम चाहते हैं मिलकर एक भावना, वैसे तो सरकार बना सकती है, संत भी खड़े हो सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं यदि जो भी निर्माण होना है वहां पर बिल्डिंगों का निर्माण उसके चारों तरफ ना हो, कुछ उतना बने जो हमारे पुरोहितों के लिए, रावल जी के लिए या कुछ अन्य, ताकि उस एरिए में अब ज़्यादा ना बनाया जाए, थोड़ी दूरी पर बनाया जाए और साथ साथ वहाँ पर जो प्लेटफॉर्म बने, जो बैठने की जगह हो, जो शेल्टर की जगह हो, जो बारिश में और बर्फ़ में नए एरिया तो बने, बाकी पूरे एरिया में केवल पेड़ लगने चाहिए उनकी स्मृति में। मैं तो समझता हूँ उन सब परिवार वालों से जिनके लोग लापता हुए हैं, लोग चले गए हैं, उनसे और भारत के हर परिवार से एक एक ईंट लेकर, एक एक पत्थर लेकर उसको मजबूती से बनाएं तो केदारनाथ भगवान ज़्यादा प्रसन्न होंगे। उसके लिए Ganga Action Parivar, इसलिए मैं Ganga Action Parivar कह रहा हूँ कि उसमें कोई हेड नहीं है, गंगा मैया ही मुखिया है, हम सब सेवक हैं। वो सब मिलकर गंगा माँ के इस भव्य इतिहास को, जो केदारनाथ भगवान का, आप सोचिए तो सही, कमाल की बात है कि 1200 साल पहले बना हुआ वो मंदिर आज भी खड़ा हुआ है, आज भी खड़ा हुआ है और हमारी बनाई हुई इमारतें चली गई। इसलिए ASI के survey, archaeological survey of India के लिए उनके आर्कियोलॉजी के वैज्ञानिकों के नियंत्रण में और उनके निरीक्षण में मैं समझता हूँ ये काम होगा तो वो कुछ ऐसी दिशा बताएंगे तो ये आज जो काम हो वो भी अगले 1200 साल तक रहे। ये हमारा काम करना ज़रूरी है। यदि हम भवन ना बनाकर हम वृक्ष लगाएंगे तो पक्का मानिए ये आपदा वृक्षों तक ही रुक जाती, पत्थर वहीं रुकते। आज पहाड़ों को काटा, पेड़ों को छांटा और पानी की भी दुर्दशा की, इसलिए आज गंगा माँ ने एक अल्टीमेटम दिया है। आइए इस रिमाइंडर को लेकर, इस वार्निंग को लेकर हम सब जागें और साथ साथ एक green development, green pilgrimage, green tourism और ग्रीन रिहेबिलिटेशन की शुरुआत करें तो मैं समझता हूँ उत्तराखंड पूरे देश के लिए, पूरे विश्व के लिए एक नया इतिहास खड़ा कर सकता है।